आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन मेरे YouTube channel CG tour with ViKas पे। और दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले आपसे उम्मीद है आप वीडियो जरूर लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। चलिए अपन अब आप चलते हैं bahadur kalarin ki manchi। और एक दोस्तों इसलिए यहाँ पे इस जगह पे इसलिए आया हूँ क्योंकि आपने पहले मेरा एक वीडियो देखा होगा, जस्ट इससे पहले मैंने डाला है ये वो वीडियो है कि पाटन से कुछ देर पे एक व्यापारिक वो था, ढाई हज़ार साल पुराना वो था, क्या बोलते हैं, व्यापारिक केंद्र था। हाँ, तो उसका जब मैंने वीडियो डाला और वहाँ पे एक मंदिर था, वहाँ पे एक bahadur kalarin जी का मूर्ति बना हुआ था और वहाँ पे एक लिखा हुआ था, आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं कि वहाँ पे कि माची भी है करके। और उसी माची को खोजते हुए मैं अभी करी बाज़ार से लगभग पंद्रह किलोमीटर लगभग दूर आया हूँ। और रुको मैं आपको दिखा रहा हूँ रास्ता कैसा रास्ता से मैं गुजर के आया हूँ अभी। तो ये माची एक्चुअली बाहर का जगह है और ये पूरा एरिया भी पूरा लगभग खुला एरिया में है। और करीबन मैं करी बाज़ार से करीबन आठ किलोमीटर आगे आने के बाद राइट साइड लेफ्ट साइड मुड़ा हूँ और लेफ्ट साइड मुड़े करीबन चार किलोमीटर अंदर गांव में आने के बाद दो तीन जगह पूछने के बाद आपको ये जगह मिलेगा, क्योंकि दो तीन जगह आपको कटना पड़ेगा, क्योंकि आप कहीं भी पूछ सक आने के बाद कहीं भी यहाँ पे मैप में दिया और मैप आप इस दूर इस ये भी जो जगह है माची है, इसको आप दूर से देख सकते हैं। और सामने यहाँ पे लिखा हुआ है बोर्ड पे, एक्चुअली पहले यहाँ पे कुछ नहीं था, बाद में इसको घेराबंदी कर दिया गया। और देखिए माँ bahadur kalarin manchi, जिला बालोद, ग्राम अर्जुनी chirchari. दोस्तों ये एक्चुअली पौराणिक धरोहर अपनी स्थल है, धरोहर वाला अपना स्थल है ये। लेकिन यहाँ पे पहले बोर्ड हुआ करता था, क्योंकि मैं देखा अभी इंटरनेट पे उसमें, लेकिन करेंट में यहाँ से जो बोर्ड था उसको शायद किसी के किन्हीं व्यक्ति के द्वारा यहाँ से तोड़ दिया गया, कर दिया गया, पता नहीं कुछ तो किया, लेकिन दिख नहीं रहा है। और इस माची की भी दोस्तों एक अलग कहानी है, एक राजा से जुड़ी हुई एक पुराने शिकार की कहानी, एक हमेशा को कि कोई ना कोई एक कहानी होती है। और इस बड़े से जगह पे, इस जगह को देखिए पूरा घेर दिया गया है। और माची तक पहुंचते पहुंचते मैं आपको पूरी कहानी बताऊंगा, या माची को दिखाते हुए भी मैं आपको कहानी बताऊंगा, क्योंकि पंद्रहवीं शताब्दी करीबन सात सौ साल पहले यहाँ निर्मित यह माची है। और बाजू हमारे निताम जी खड़े हुए हैं, उनके साथ ही मैं आया हूँ आज, चूँकि उन्हीं मुझे ये जगह बहुत दूर थी, उन्हीं ने मुझे जगह के बारे में जानकारी दी। चलिए माची को दिखाते हुए इस जगह की पूरी कहानी बताऊंगा मैं। और दोस्तों वीडियो में जरूर लग, बने रहिएगा शुरू से लास्ट तक, आपको पूरी कहानी पूरी जानकारी इसकी दूंगा मैं इसी वीडियो पे। चलिए मित्रों देखिए ये है माची। सबसे पहले माची उसे कहते हैं जिसमें देखिए पत्थरों से, ईंटों से या मिट्टी से एक ऐसी संरचना बनाई जाती है जिसके द्वारा उस व्यक्ति को याद किया जा सके, उसे माची कहते हैं। और दोस्तों इसकी एक विचित्र कहानी एक युवती पे है। एक्चुअली माँ bahadur kalarin एक युवती थी जो इसी गांव के आसपास रहा करती थी। और करीबन आज से सात सौ साल पहले वहाँ एक राजा हुआ कहते हैं, है वंशी उनका नाम है। और जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ वो यहाँ इंटरनेट के माध्यम से मुझे मिली है। वो यहाँ के राजा हुआ कर मतलब आज राजा हुआ थे और पहले एक पूरा जंगल हुआ करता था और जंगल में करीबन वो शिकार करने के लिए आए हुए थे, तो उन्हें एक युवती दिखी और युवती से उनका प्रेम हो गया। प्रेम के बाद उन्होंने उनसे शादी कर ली, जिसे गंधर्व विवाह भी कहते हैं। और गंधर्व विवाह के बाद उनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई।
और जब पुत्र बड़ा हुआ तो एक्चुअल से बात है वो अपने पिताजी का नाम पूछेगा ही, तो उसने अपने पिताजी का नाम माँ bahadur kalarin से पूछा और वो बता नहीं पाई, मतलब उन्होंने बता दिया उनको। तो उसके बाद से क्योंकि राजा ने अपनी माँ को छोड़ दिया था करके उसके पुत्र ने सभी राजाओं से झगड़ा, मतलब सभी राजाओं से घृणा उत्पन्न कर ली। उसके बाद उस पुत्र ने बड़ा होकर अपनी एक, एक सेना गठित की और आसपास के जितने भी राजाओं थे उन्हें हराकर उनकी जो राजकुमारियाँ थी, उनकी जो बीवियाँ थी, उनको सब बंदी बना लिया और अपने घर में पोछा मारने का काम, सफाई करने का काम किया करते थे, किया करवाते थे। लेकिन उनकी जो माँ थी, माँ bahadur kalarin, उनको यह पसंद नहीं था। तो उसके बाद माँ bahadur kalarin ने एक बार उनके खाने पे जहर मिला दिया और जिससे उन, उस, उनके पितृ की मृत्यु हो गई। और अपने पुत्र की मृत्यु करने के कारण वो भी एक कुएं में कूद कर अपनी जान दे दी और अपने इसी त्याग के कारण उनको आज भी यहाँ याद किया जाता है। और भारत सरकार या छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा उनकी याद में एक देखिए ये जो माची थी उसको संरक्षित कर दिया पूरी तरह से और इसे एक धरोहर के रूप में घोषित भी कर दिया है। इसलिए करीबन 700 साल पुराना ये एक संरक्षक स्थल भी है। तो दोस्तों ये थी bahadur kalarin से जुड़ी कहानी और बहुत एक्चुअल में ये रियल कहानी है, क्योंकि आसपास गांव वाले भी बताते हैं इसके बारे में, क्योंकि पहले बालोद जिला पूरी तरह से जंगलों से घिरा हुआ था और आज भी इसके हर तरफ कोने-कोने में जंगल है। लेकिन अब ये बहुत इसका विकास हो चुका है। लेकिन फिर भी मुझे अच्छी खुशी इस बात की है, कम से कम इस माची को आज भी वैसे ही संभाल कर रखा गया है। लेकिन उन लोगों से आग्रह है जो इस माची के आसपास शराब पीते हैं, क्योंकि बॉटलें दिखी हुई हैं, तो उनसे उम्मीद है कम से कम अपने पुरातत्व, अपने धरोहर को ख़राब ना करें, क्योंकि मैं हमेशा अपने धरोहर की बहुत इज्जत करता हूँ। और चलो दोस्तों, इसके बाद मैं अब जा रहा हूँ महा bahadur kalarin का मंदिर भी है यहाँ गाँव पे, उसका वीडियो मैं इस वीडियो के बाद डाल दूँगा। और आपसे ज़रूर उम्मीद है दोस्तों आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और कमेंट ज़रूर करेंगे। चलिए अब मुलाकात होगी दोस्तों आपसे अगले, अगले वीडियो में। जब तक जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।